नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit पे। दोस्तों आपको बताना चाहूँगा मोस्ट अवेटेड इंफॉर्मेशन लेके आया हूं और आपको बताता हूं टाइम के साथ कितनी देर में देखिएगा मार्केट अप जाएगा। तो आप देख लीजिए अट्ठारह मिनट में बोला है, सात मिनट में अप ट्रेंड, और ये कल मिस मत करिएगा क्योंकि कल से मार्केट ज़्यादा रेंज तोड़ेगा। दो दिन से नहीं तोड़ा है, कल से रेंज तोड़ेगा, तो मिस मत करिएगा। कल का सबसे अच्छा ट्रेड होगा जो दस बजे से पहले हो जाएगा। तो आप सभी को पता है H D F C bank के क्या मायने हैं बैंक निफ्टी के लिए, और H D F C bank अगर और भी ज़्यादा मजबूत होने वाला है तो इसका मतलब है कि ये तो बैंक निफ्टी के लिए सोने पे सुहागा वाली न्यूज़ हो जाएगी। लाइक करना मत भूलिएगा क्योंकि देखिएगा इन्फॉर्मेशन जस्ट एक घंटे पहले आया है, मनी कंट्रोल पे जाके चेकआउट कर सकते हैं आप। और आप सभी लोगों को वेट है कि लाइक कब H D F C H D F C bank का मर्जर होगा। तो अगर आप देखेंगे तो इसमें एक कड़ी बाधा बन रही थी और एक ही जगह से अप्रूवल आना बाकी था, बाकी सब जगहों से अप्रूवल आ चुका है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ से भी अप्रूवल आ चुका है। तो शेयर होल्डर्स ने देखिएगा अप्रूव कर दिया है और विद मेजॉरिटी वोट्स के साथ अप्रूवल दिया है एच डी एफ सी और H D F C bank merger को। तो ये बैंक निफ्टी के लिए आप सभी को पता है, लाइक कर दीजिए पहले तो कि बैंक निफ्टी के लिए कितनी ज़्यादा पॉजिटिव अपडेट है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरी तरीके से इससे पहले किन किन लोगों ने यहाँ पे मर्जर को अप्रूवल दे दिया है और जिनके अप्रूवल के बिना ये मर्जर नहीं हो सकता था। और यहाँ से दिक्कत स्वाभाविक थी कि आ सकती थी, बट यहाँ से नहीं आई थी। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट देखिएगा जो बोर्ड मीटिंग होती है जहाँ पे सारे शेयर होल्डर इस पर्टिकुलर डिसीजन को लेते हैं कि वो इस पर्टिकुलर डील के साथ जाएंगे कि नहीं जाएंगे। तो वहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो बैंकों ने पूरी तरीके से सक्सेस पाई है। और आप देखेंगे यहाँ पे कि पहले state bank sorry R B I का, और फिर देखिएगा कैपिटल मार्केट के रेगुलेटर सेबी का, और फिर I R sorry P F R D A का, और फिर C C I competition commission of India का। यानी कि जो सारे रेगुलेटर हैं अपने सेक्टर के, उनकी तरफ से सारा अप्रूवल मिल चुका था।
उसके बाद एक अप्रूवल रुका हुआ था और एक अप्रूवल जो था वो आपको पता है क्या था, शेयर होल्डर जो देखिएगा ओनर्स ऑफ the company होते हैं, ओनर्स ऑफ the bank होते हैं, तो उन्होंने भी देखिएगा इस मर्जर को, इस मेगा डील को हाँ बोल दी है। और आप देख सकते हैं जस्ट इन्फॉर्मेशन एक घंटे पहले आई है और ये दोनों देखिएगा शेयर होल्डर्स के लिए, एच डी एफ सी के लिए भी और H D F C bank के शेयर होल्डर्स के लिए भी बहुत बड़ी पॉजिटिव अपडेट है, क्योंकि दोनों का फायदा होने वाला है। Mortgage lending major H D F C have given their nod to the amalgamation of H D F C Limited and H D F C Bank. The company said in a uh, communique to the National Company Law Tribunal. तो आप समझ सकते हैं पूरी तरीके से, यानी कि जो स्टेप होते हैं स्टेप बाय स्टेप इस डील में पूरे होते चले जा रहे हैं और पूरी तरीके से डील को कंफर्मेशन मिल चुका है, मर्जर को कंफर्मेशन मिल चुका है। आफ्टर मर्जर ये देखिएगा, पहले तो ये इंडिया के इतिहास का सबसे बड़ा मर्जर होगा, ये समझ लीजिए। और इस मर्जर के बाद अगर आप देखेंगे तो ये सबसे सॉलिड सबसे सॉलिड अमलगमेटेड कंपनी होगी। अगर आप देखेंगे the merger has been approved by the share holder, देखिएगा विद मेजॉरिटी नो ऑब्जेक्शन। तो आप देख सकते हैं कि शेयर होल्डर अपने माइंडसेट को पहले ही क्लियर कर चुके थे, क्योंकि मैंने आपको बताया कि दिक्कत कहाँ पे आने वाली थी, P F R D A की तरफ से, सेबी की तरफ से, आर बी आई की तरफ से और आपको पता है सी सी आई की तरफ से दिक्कतें आ सकती थी, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। और आप समझ सकते हैं फिर यहाँ पे भी नो ऑब्जेक्शन आना ही था और वो ऑब्जेक्शन देखिएगा आप देख सकते हैं बिल्कुल भी उस पर भी कोई देरी भी नहीं लगी। In addition to this, the company had also received a no objection certificate from both stock exchanges. और जो रही कही कसर रह गई थी, लाइक आपको पता है कि आर बी आई की तरफ एक बहुत ही बड़ा रुख होता है कि वो कहीं एक्सप्लॉयटेशन तो नहीं करेंगे कस्टमर का, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। सेबी देखेगा ये देखता है कि इन्वेस्टर का इंटरेस्ट तो नहीं देखेगा खतरे में है, और P F R D A देखता है पूरी तरीके से पेंशन फंड के रेगुलेटरी नॉर्म्स को, और सी सी आई कंपटीशन को देखता है कि कहीं ऐसा तो नहीं मोनोपोली क्रिएट हुआ जा रहा है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए तो ये देखिएगा ये सारे अप्रूवल, ये हर्डल्स हम लोग के देखिएगा क्लीन चिट हो चुके थे। फिर अब शेयर होल्डर्स ने भी कह दिया और अब एन ओ सी भी मिल चुका है इनको देखिएगा दोनों स्टॉक एक्सचेंजेस से, यानी कि बोथ स्टॉक एक्सचेंजेस ने यहाँ पे एन ओ सी दे दिया है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। तो आप समझ सकते हैं खुद में कितनी बड़ी बात है। और ये पूरा अनाउंसमेंट शुरू हुआ था अप्रैल दो हज़ार बाईस में। Is dubbed one of the largest merger in India's corporate history. The merger in terms of the market capitalization is set to create the third largest company in the in the country. यानी कि after that, after the merger अगर आप देखेंगे ये इंडिया की देखिएगा क्या करेगी, आ, तीसरी सबसे बड़ी कंपनी मार्केट कैपिटलाइजेशन में, में बन जाएगा, जो अमलगमेटेड एंटिटी बनेगी। और ये इसका मार्केट वैल्यूएशन हो सकता है, एसेट वैल्यूएशन जो बेस होगा वो अट्ठारह लाख करोड़ के आसपास का हो जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी बात है। और अगर आप देखेंगे after the complete deal and merger existing shareholder of H D F C will own forty one percent of the H D F C bank. तो अगर आप देखेंगे जो एच डी एफ सी के जितने भी शेयर होल्डर्स हैं वो ओन करेंगे H D F C bank का फोर्टी वन परसेंट स्टेक। और आपको पता है ये दोनों ही दोनों ही देखिएगा बहुत बड़े इंपॉर्टेंट एलिमेंट है बैंक निफ्टी के, जिसमें H D F C bank तो खुद के दम पे बैंक निफ्टी को ऊपर और नीचे कर सकता है, खुद के दम पे। आप ट्वेंटी एट परसेंट से भी ज़्यादा मेजोरिटी है, तो आप समझ सकते हैं। तो इनके लिए पॉजिटिव अपडेट है। तो ये बैंक निफ्टी जो लगातार गिरता चला जा रहा है, जल्द ही इसमें आने वाले टाइम में और भी कंफर्मेशन आता चला जाएगा, डेट भी अनाउंस हो जाएगी और उसके बाद आपको पता है बैंक निफ्टी एक बड़ा अच्छा बाउंस बैक आपको देते हुए देखने को मिलेगा। So be ready for it. Video अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.